ओम शांति। Good morning. आज इस दीपोत्सवी दीपावली पर जो यज्ञ के इतिहास में विशेष दीपावली का महत्व है, एक है दीपावली जो सारी दुनिया मनाती है बड़े हर्ष उमंग और उल्लास के साथ, नया नया पहनना, अच्छा अच्छा खाना, घर को भी नए नए ढंग से सजाना, जो हमारी दुनियावी रस्म है, लेकिन उसमें भी उमंग और उत्साह समाया हुआ है। बाबा ने इस विशेष पर्व का जो महत्व बताया, ये एक ही पर्व है जिसके साथ में शुभ शब्द लिखा जाता है। शुभ दीपावली, शुभ शिवरात्रि नहीं कहेंगे, शुभ कृष्ण अष्टमी नहीं कहेंगे, लेकिन शुभ दीपावली। क्योंकि जब सृष्टि पर चारों ओर अंधकार छाया हुआ था, तब उस दीप राज बाबा ने आकर के अंधकार को समाप्त करने के लिए सबसे शुभ और श्रेष्ठ कार्य किया, ज्ञान का घृत डाला और योग की अग्नि जलाई, जिससे आत्माओं की ज्योत जगी। और उन जगी हुई आत्माओं ने, दूसरा शब्द कहते हैं दीपावली, अवली माना पंक्ति, लाइन, वो जो दीपक जगे उन सभी दीपकों ने अनेक दीपकों को जगाया, जिससे दीप माला तैयार हुई और विश्व से अंधकार समाप्त हुआ। हम आत्माओं ने भी अपनी उस संपन्न और संपूर्ण स्थिति को प्राप्त किया, जिसके कारण दीप राजा को हम प्रत्यक्ष कर सके। खुशी, उमंग, आनंद, उत्साह, ये इस ये पर्व की निशानी है। तो सभी बड़े उमंग और उत्साह के साथ इस दीपावली के पर्व को मनाते हैं, क्योंकि शुभ और श्रेष्ठ कार्य हुआ जिससे अंधकार समाप्त हुआ। और इसी दीपावली पर्व पर सारे वर्ष का जो भी किचड़ा है, जो हिसाब किताब है, उस सबको चुकतू करते हैं तो ये भी निशानी है कि काल चक्र के अंदर ये अंत का समय है जब हम सारे तिरसठ जन्मों के हिसाब किताब किचड़ा सब निकाल करके आत्मा को स्वच्छ और संपन्न बनाते हैं। और वो हर रोज दीप राजा इस दीप रानी के दीपक में घृत डालता रहता है, जिससे ज्योत प्रज्वलित रहती है। अगर कहाँ से कोई किचड़ा आ भी जाता है तो प्रकाश में दिखाई देता है, अर्थात आत्मा उस चीज़ को महसूस करती है कि ये मेरी कमज़ोरी है जो रह गई है, और उसको समाप्त करती है। तो ये भी दीपावली के पर्व पर ही हम करते हैं। तीसरी बात, यज्ञ के इतिहास में ये वो दिन है जिस दिन हमारी सभी दादियों ने अपना बाबा के आगे समर्पण किया। और समर्पण से हर दादी को हम देखते थे जब दीपावली आती थी, इतना उमंग उत्साह के साथ में अपना अलौकिक जन्मदिन मनाते थे। और बाबा ने भी अपनी सारी प्रॉपर्टी इन बहनों को विल कर दी। तो ये यज्ञ इतिहास का वो एक सुनहरा दिन है जिस दिन अनेक दीप रानियों ने अपने जीवन को उस दीप राजा पर, प्रभु पर अर्पण किया। तो उनके अलौकिक जन्मदिन का भी ये यादगार अथवा समर्पण दिवस का यादगार ये दीपावली है, जो हम सब बड़े उमंग और उत्साह के साथ मनाते हैं। तो आज सभी को इस शुभ दीपावली पर्व की खूब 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 मुबारक, अभिनंदन और बधाइयाँ हैं। और साथ ही साथ ये चमकते हुए दीपक हमेशा ऐसे चमके जो हम अपने चेहरे और चलन के द्वारा उस दिव्य मूर्त के द्वारा बाप दादा को प्रत्यक्ष कर सकें। ऐसी दिवाली की खूब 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 मुबारक, अभिनंदन और बधाइयाँ हैं। सदा मुख मीठा रखेंगे। टोली तो आज खाएंगे लेकिन मुख तो सदा मीठा रहेगा। हमेशा हमारे मुख से मधुर बोल निकलते रहेंगे। जो भी गीत बज रहे थे उन गीतों के अंदर में कितना अच्छा दीपावली का रहस्य समाया हुआ था। अच्छा, सिर्फ क्या करना है, एक दिया जलाना है। और वो दिया किसका जलाना है?
दुआ का दिया जलाना है। दुआएं दो, दुआएं लो। तभी तो दिया कहा ना, दिया। तो आज हम सारा दिन दिया जला करके रखेंगे, देंगे। और क्या देंगे? हर आत्मा को बाबा कहता है, चाहे काले कोयले जैसी भी आत्मा हो, उसको हम दुआ देंगे। तो ये दिया सारा दिन जगा रहेगा, सदा जगा रहेगा और अनेकों को दुआएं देता रहेगा। तो आज बाप दादा ने भी विशेष बच्चों को उस उमंग और उत्साह, उस ईश्वरीय नशे में देखा है। तो जब मुरली पढ़ रही थी तो याद आता था, जैसे बच्चों को कभी डर लगता है ना, तो माँ बाप उनको क्या सिखाते थे? सुनते हैं कि भाई उस झाड़ के नीचे से जाता था तो डर लगता था, तो माँ बाप उसको कहते थे तुम डरना नहीं, तुम ऐसे करना। तो आज बाबा ने भी बच्चों को कहा है, तुम्हें इन भूतों से डरना नहीं है, लेकिन साथ साथ क्या करना है, इन्हों को डराना है। समझा? भूतों को डराना है। कहते हैं ना, किसी से डरते हैं तो वो हमारे पर हावी होता है, और आप उनको डराओ तो भाग जाएंगे। तो आज बाबा ने भी भूतों को डराना है और भगाना है, लेकिन इनसे डरना नहीं है। और शिव बाबा का बच्चा कहलाने के अधिकारी कौन है, उसको भी बाबा ने हमें स्पष्ट किया है। तो सुनते हैं आज के दीपावली के पर्व के बाबा के इन मधुर महावाक्यों को। इकतीस तारीख के बाबा के महावाक्य हैं। इस मास का भी लास्ट डे है। जा। मीठे बच्चे, ऑर्डर करो, हे भूतो तुम हमारे पास आ नहीं सकते। सुना सबने? हे भूतो तुम हमारे पास आ नहीं सकते, तुम उनको डराओ तो वो भाग जाएंगे। किस किस को डराना आता है? किस किस को डराना आता है? हाथ खड़ा करो तो जिसे भूतों को डराना आता है। हाँ, ऊंचा ऊंचा हाथ खड़ा करो। थोड़ों को डराना, बाकी सब डरते हो। हम डरने वाले हैं क्या? नहीं ना, तो हाथ नहीं खड़ा करते हैं।
वैसे भी बच्चों को भी कैसे ऐसे ऐसे अलग अलग आकृतियां बना करके नहीं डराते हैं, तो इन भूतों को हमें कैसे डराना है? अपने उस शक्ति स्वरूप से, कंबाइंड स्वरूप से इन भूतों को डराना है। जब हमारा शिव शक्ति स्वरूपा देखेंगे तो भूत को हिम्मत होगी हमारे पास आने की, दूर से भागेगा। इसलिए बाबा आज पढ़ा रहे हैं। <clears throat> प्रश्न है, ईश्वरीय नशे में रहने वाले बच्चों के जीवन की शोभा क्या है? ईश्वरीय नशे में रहने वाले बच्चों के जीवन की शोभा क्या है? हमारी शोभा क्या है? सदा हर्षित और नशे में रहना। और हम शोभा, पवित्रता हमारी शोभा है। उमंग उत्साह हमारी सेवा है। और बाबा का शो करना हमारी शोभा है। बाबा ने भी कहा है <clears throat> सर्विस ही उनके जीवन की शोभा है। जब नशा है कि हमें ईश्वरीय लॉटरी मिली है तो सर्विस का शौक होना चाहिए। परंतु तीर तब लगेगा जब अंदर कोई भी भूत नहीं होगा। दूसरा प्रश्न है, शिव बाबा का बच्चा कहलाने के हकदार कौन है? कौन हकदार हैं? तो बाबा ने कहा, जिन्हें निश्चय है कि भगवान हमारा बाप है हम ऐसे ऊंचे ते ऊंचे बाप के बच्चे हैं, ऐसे नशे में रहने वाले लायक बच्चे ही शिव बाबा का बच्चा कहलाने के हकदार हैं। अगर कैरेक्टर ठीक नहीं, चलन रॉयल्टी की नहीं, तो वो शिव बाबा का बच्चा नहीं कहला सकते। ओम शांति। आज बाबा ने आते ही पूछा है, शिव बाबा याद है? स्वर्ग की बादशाही याद है? यहाँ जब बैठते हो तो दिमाग में आना चाहिए, हम बेहद के बाप के बच्चे हैं और नित्य बाप को याद करते हैं। याद करने बिगर हम वर्षा ले नहीं सकते। बाबा कहता है काहे का वर्षा? याद किए बिना हम वर्षा नहीं ले सकते। काहे का वर्षा? किसका वर्षा? स्वर्ग का, मुक्ति, जीवन मुक्ति का। बाबा ने कहा पवित्रता का। तो उसके लिए ऐसा पुरुषार्थ करना चाहिए, कभी भी कोई विकार की बात हमारे आगे आ नहीं सकती। कोई भी विकार की बात हमारे सामने आ नहीं सकती। बाबा कहता है सिर्फ विकार की भी बात नहीं, एक भूत नहीं, परंतु कोई भी भूत नहीं आ सकता। सुना कितनी बड़ी चैलेंज, एक भूत नहीं परंतु कोई भी भूत नहीं आ सकता। ऐसा शुद्ध अहंकार रहना चाहिए। बहुत ऊंच ते ऊंच भगवान के हम बच्चे भी ऊंच ते ऊंच हैं। तो फिर जब ऊंचे ते ऊंचे हैं तो बाबा कहते हैं बातचीत, चलन कैसी रॉयल होनी चाहिए। बाप चलन से समझते हैं, ये तो बिल्कुल ही बर्थ not a penny है, ये मेरा बच्चा कहलाने के हकदार भी नहीं। सुना, बच्चा होते हुए बाबा क्या समझ रहा है, ये बच्चा कहलाने का हकदार नहीं है। लौकिक बाप को भी न लायक बच्चे उसको देख अंदर में ऐसे होता है, ये भी बाप है। बच्चे जानते हैं बाप हमको शिक्षा दे रहे हैं, परंतु कोई कोई ऐसे हैं जो बिल्कुल भी समझते नहीं हैं। बाबा समझाते रहते हैं, शिक्षा देते हैं, फिर भी बिल्कुल समझते नहीं हैं। बेहद का बाप हमको समझा रहे हैं, वो निश्चय नहीं, वो नशा नहीं। तो बाबा ने कहा तुम बच्चों का दिमाग कितना ऊंच होना चाहिए, हम तो कितने ऊंचे ते ऊंचे बाप के, किस किस का दिमाग ऊंचा है, हम ऊंचे ते ऊंचे बाप के बच्चे हैं। बाप कितना समझाते हैं, अंदर में सोचो हम कितने ऊंच ते ऊंच हैं, हमारा कैरेक्टर कितना ऊंच होना चाहिए। जो इन देवी देवताओं की महिमा है वो हमारी होनी चाहिए। हम सो देवता है ना, तो जो उनकी महिमा है वो हमारा चरित्र होना चाहिए। कई तो बाबा ने कहा जो इन देवी देवताओं की महिमा वो हमारी होनी चाहिए। प्रजा की थोड़ी ही महिमा है। एक लक्ष्मी नारायण को दिखाया है, दिखाया तो एक लक्ष्मी नारायण को है, तो बच्चों को कितनी अच्छी सर्विस करनी चाहिए। इन लक्ष्मी नारायण दोनों ने ये सर्विस की है ना, तो तुम्हारा दिमाग कैसा होना चाहिए, कितना ऊंच होना चाहिए। नहीं कहते इसको तो कोई चीज़ पसंद नहीं आती, इसका दिमाग कितना ऊंच है। अच्छा, तो हमारा दिमाग उस रॉयल्टी से भरपूर, उस निश्चय और नशे से भरपूर चाहिए।
फिर बाबा ने कहा, तुम्हारा दिमाग कितना ऊंचा चाहिए, कई बच्चों में तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, इतना सुनने के बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ता। माया से हार खा लेते हैं तो और ही जास्ती बिगड़ जाते हैं, नहीं तो अंदर में कितना नशा रहना चाहिए। हम बेहद के बाप के बच्चे हैं। बाप कहते हैं सबको मेरा परिचय देते रहो। सर्विस से ही शोभा को पाएंगे। सर्विस ही तो हमारी शोभा है ना। तब ही बाप की दिल पर चढ़ेंगे। बच्चा वो जो बाप की दिल पर चढ़ा हुआ। हम्म, अच्छा, आप पूछना अपने आप को, मैं बाबा की दिल पर चढ़ा हुआ हूँ। बाप का बच्चों पर कितना लव होता है, बच्चों को सिर पर चढ़ाते हैं, इतना मोह होता है, परंतु वो है हद का मायावी मोह। वो मोह जो बच्चों को चढ़ाना सिर पर, वो है हद का मायावी मोह। ये तो है बेहद का। ऐसा कोई बाप होगा जो बच्चों को देख खुश ना हो? होगा कोई बाप जो बच्चों को देख खुश ना हो? माँ बाप को तो अथाह खुशी होती है। यहाँ जब बैठते हो तब समझना चाहिए बाबा हमको पढ़ाते हैं, बाबा हमारा ओबीडियंट टीचर है। बेहद के बाप ने ज़रूर कोई सर्विस की होगी, तब तो उनका इतना गायन है। कितनी वंडरफुल बात है, कितनी उनकी महिमा की जाती है। यहाँ बैठे हो तो ये नशा रहना चाहिए। बाबा ने कहा सन्यासी तो हैं ही निवृत्ति मार्ग वाले, उन्हों का धर्म ही अलग है। ये भी अब बाप समझाते हैं, तुम थोड़े ही जानते थे सन्यास मार्ग को, तुम तो गृहस्थ आश्रम में रहते, भक्ति आदि करते थे, तुमको फिर ज्ञान मिलता है, उनको तो ज्ञान मिलने का है ही नहीं। किसको? सन्यासियों को। तुम कितना ऊंच पढ़ते हो और बाबा कहता है बैठे कितने साधारण हो। हम्म, अभी तो हमारी बैठक में भी रॉयल्टी आ गई है, सोफों पर बैठे हैं, हॉल में बैठे हैं, तब तो पट में दरी पर बैठे हुए होते थे। हाँ, तो बाबा ने कहा, दिलवाड़ा मंदिर में भी तुम नीचे तपस्या में बैठे हो और ऊपर में वैकुंठ खड़ा है। ऊपर वैकुंठ को देख मनुष्य फिर समझ लेते हैं स्वर्ग ऊपर में है। तो तुम बच्चों के अंदर ये सब बातें आनी चाहिए, चाहे स्मृति में, मंथन चिंतन में रहनी चाहिए। ये स्कूल है, हम पढ़ रहे हैं। कहाँ चक्कर लगाने जाते हो तो भी बुद्धि में ये ख्यालात चलें तो बहुत मज़ा आएगा। घूमने गए, चक्कर पर गए तो बाबा कहता है लेकिन चिंतन तो यही चलना चाहिए, तो तुम्हें बहुत मज़ा आएगा। बेखत के बाप को तो दुनिया में कोई भी नहीं जानते हैं। बाप के बच्चे बनकर और बाप की बायोग्राफी को न जाने, सुना, बाप के बच्चे बनकर बाप की बायोग्राफी को न जाने तो उसको क्या कहेंगे? उसको क्या कहेंगे? निधन के, बेसमझ। बाबा ने कहा ऐसा भुट्टू कभी देखा? बाप का बनकर बाप को न जाने, ऐसा भुट्टू कहाँ देखा? न जानने के कारण फिर कह देते हैं सर्वव्यापी। भगवान को ही कह देते हैं आपे ही पूजे आपे ही पुजारी। तुम बच्चों के अंदर कितनी खुशी होनी चाहिए, कितनी, कैसी होती है अपार खुशी? अपार खुशी कैसी होती है? हाँ, मापे ना मापाए, पाँव से चोटी तक और धरती पर पाँव नहीं, समझा? तो बाबा कह रहे हैं तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। हम कितने ऊंच पूजे थे, फिर हम ही पुजारी बने हैं। जो शिव बाबा तुमको इतना ऊंच बनाते हैं, फिर ड्रामा अनुसार तुम ही उनकी पूजा शुरू करते हो। अब इन सब बातों को दुनिया थोड़ी ही जानती है कि भक्ति कब शुरू होती है। बाप तुम बच्चों को रोज रोज समझाते हैं। यहाँ बैठे हो तो अंदर में खुशी होनी चाहिए। किसके अंदर खुशी के नगाड़े बज रहे हैं? यहाँ बैठे तो बाबा को खुशी चढ़ानी पड़ रही है। यहाँ बैठे हो तो तुम्हारे अंदर खुशी होनी चाहिए। किस बात की? हमको कौन पढ़ाते हैं? भगवान आकर पढ़ाते हैं। ये तो कभी किसी ने सुना भी नहीं होगा और हम प्रैक्टिकल में पढ़ रहे हैं। वो तो समझते हैं गीता का भगवान श्री कृष्ण है तो श्री कृष्ण ही पढ़ाता होगा। अच्छा, श्री कृष्ण भी समझो तो बाबा कहता है तो भी कितनी ऊंच अवस्था होनी चाहिए ना। एक किताब भी है मनुष्य मत और ईश्वरीय मत का। देवताओं को तो मत लेने की दरकार ही नहीं है। मनुष्य चाहते हैं ईश्वर की मत, देवताओं को मत अगले जन्म में मिलती है जिससे उन्होंने वो पद पाया है। अभी तुम बच्चों को श्रीमत मिल रही है श्रेष्ठ बनने के लिए। ईश्वरीय मत और मनुष्य मत में कितना फर्क है। मनुष्य मत क्या कहती है, ईश्वरीय मत क्या कहती है? तो जरूर ईश्वरीय मत पर चलना पड़े। कोई से मिलने जाते हैं तो कुछ भी ले नहीं जाते। अब कहाँ बाबा चल था ईश्वरीय मत पर, अब बाबा को सेवा याद आई। जब किसी से मिलने जाते हैं तो कुछ ले नहीं जाते, याद नहीं रहता किसको क्या सौगात देनी चाहिए, क्योंकि बाबा कहता था ना लिटरेचर लेकर के जाओ तो वो पढ़े तो उनको ज्ञान मिले, कुछ समझ। तो बाबा ने कहा ये मनुष्य मत और ईश्वरीय मत का कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़रूरी है। तुम मनुष्य थे तो आसुरी मत पर थे और अभी तुमको ईश्वरीय मत मिलती है। उनमें कितना फर्क है। ये शास्त्र आदि सब मनुष्यों ने बनाए हैं। बाप कोई शास्त्र पढ़कर आते हैं क्या? बाप कहते हैं मैं कोई बाप का बच्चा हूं क्या? बाबा किसी का बच्चा है क्या? मैं कोई गुरु का शिष्य हूं क्या?
जिससे सीखा हूँ। तो ये सब बातें समझानी चाहिए। भले ये जानते हैं कि बंदर बुद्धि है, परंतु मंदिर लायक बनने वाले भी हैं ना, हैं तो बंदर बुद्धि, परंतु ये बंदर बुद्धि ही तो मंदिर लायक बनेंगे ना। ऐसे बहुत मनुष्य मत पर चलते हैं। फिर तुम सुनाते हो कि हम ईश्वरीय मत पर क्या बनते हैं, वो हमको पढ़ाते हैं।
आओ मिलकर के ऐसी दिवाली मनाए, धरती आकाश हम जगमगाए। सारे अंबर के तारे जमी पे ले आए, रोशनी दिल में सबके फैलाए। ऐसी हो प्यारी दिवाली, जीवन जग में हो खुशहाली, स्वर्ग अपनी धरती को बनाए। हाथों में हम हाथ दिए हो, ईश्वर का भी साथ लिए हो, हम उमंगों के रंग लगाए। आओ मिलकर के ऐसी दिवाली मनाए, धरती आकाश हम जगमगाए। ओ आओ चले साथ में, एकता में बाहों में दुनिया को हम बदल के दिखाएं, दुआओं की आशाओं अखियों से नवयुग दिखाएं।
ताकत है, शक्ति है, फुलझड़िया, की लड़िया,
अब तो ना देर है, दिन वो ना दूर है, खुशखबर सबको सुनाए। ऐसी हो प्यारी दिवाली, जीवन जग में हो खुशहाली, स्वर्ग अपनी धरती को बनाए। हाथों में हम हाथ दिए हो, ईश्वर का भी साथ लिए हो, हम उमंगों के रंग लगाए। आओ मिल कर के ऐसी दिवाली मनाए, धरती आकाश हम जगमगाए। सारे अंबर के तारे जमीन पे ले आए, रोशनी दिल में सबके फैलाए।
ओम शांति। तो बाबा ने कहा वो हमको पढ़ाते हैं, भगवान वाच, हम उनसे पढ़ने जाते हैं। हम रोज़ एक पौना घंटा पढ़ते हैं। क्लास में जास्ती टाइम नहीं लेना चाहिए। याद की यात्रा चलते फिरते भी कर सकते हैं, हो सकती है। ज्ञान और योग दोनों ही बहुत सहज हैं। अलफ है ही एक अक्षर। भक्ति मार्ग में तो ढेर शास्त्र हैं। बाबा ने कहा इकट्ठा करो तो सारा घर भर जाए। क्या इतने ढेर शास्त्र हैं। कितना इन पर खर्चा हुआ होगा। अब बाप तो बहुत सहज बात बतलाते हैं, सिर्फ बाप को याद करो। तो बाबा ने कहा बाप का वर्षा है ही स्वर्ग की बादशाही। तुम विश्व के मालिक थे ना, भारत हेवन था ना, क्या तुम भूल गए हो? पूछ रहा है बाबा, ये था ना, क्या तुम भूल गए हो?
क्या कहेंगे बाबा को? बाबा कहता है ये भी ड्रामा की भावी। बच्चों को छुड़ा लिया, ड्रामा में था, ये भी ड्रामा की भावी। अब बाप आया हुआ है, हर पाँच हजार वर्ष बाद आते हैं पढ़ाने। बेहद का बाप का वर्षा जरूर स्वर्ग की नई दुनिया का होगा। ये तो बिल्कुल सिंपल बात है ना। लाखों वर्ष कहने से जैसे बाबा ने कहा ताला लग जाता है, ताला खुलता ही नहीं। ऐसा ताला लगा हुआ है जो इतनी सहज बात भी नहीं समझते हैं। बाप समझाते हैं एक ही बात बस, जास्ती कुछ नहीं पढ़ना पढ़ाना चाहिए। यहाँ तुम एक सेकंड में किसको भी स्वर्गवासी बना सकते हो, परंतु ये स्कूल है, इसलिए तुम्हारी पढ़ाई चलती रहती है। ज्ञान सागर बाप तुम्हें ज्ञान तो इतना देते हैं। कितना बाबा ने ज्ञान दिया माताएं? बाबा कितना ज्ञान देते हैं? सागर को शाही बनाओ, सारा जंगल कलम बनाओ, तो भी अंत नहीं आ सकता। ज्ञान को धारण करते समय कितना समय हुआ? भक्ति को तो आधा कल्प हुआ, ज्ञान तो तुमको ये एक ही जन्म में मिलता है। बाप तुमको पढ़ा रहे हैं नई दुनिया के लिए। उस जिस्मानी स्कूल में तो तुम कितना समय पढ़ते हो? पांच वर्ष से लेकर बीस बाईस वर्ष तक पढ़ते ही रहते हैं। कमाई थोड़ी और खर्चा कितना करेंगे, तो घाटा पड़ जाएगा। यहाँ हमारे वहाँ इतना वर्ष पढ़ते हैं, फिर भी प्राप्ति क्या है? बाप कितना सॉल्वेंट बनाते हैं, फिर इंसॉल्वेंट बन जाते हैं। अभी भारत का हाल देखो क्या है। फलक से समझाना चाहिए, माताओं को खड़ा हो जाना चाहिए। सुन रही है माताएं? बैठी हो ना, तो अभी क्या कह रहा है बाबा? कैसे खड़े होंगे? क्या वो उमंग और उल्लास के साथ सर्विस में मैदान में आ जाओ।
तुम्हारा ही तो गायन है। माताओं का गायन क्या है? वंदे मातरम। धरती को वंदे मातरम नहीं कहा जाता, वंदे मातरम मनुष्य को कहा जाता है। बच्चे जो बंधन मुक्त हैं वही ये सर्विस करते हैं। वो भी जैसे कल्प पहले बंधन मुक्त हुए थे वैसे होते रहते हैं। अबलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं। जानते हैं बाप मिला है तो समझते हैं बस अब तो बाप की सर्विस करनी है। बाबा ने कहा बंधन है ऐसे कहने वाले उसको टाइटल दो। जो कहते हैं हमें बंधन है, कैसे करें, नहीं कर सकते हैं, इसका बंधन उसका बंधन, तो बाबा ने कहा वो जैसे रीढ़ बकरी है। सुना, जो कहते हैं हमें बंधन है हम नहीं कर सकते, वो जैसे रीढ़ बकरी है। गवर्नमेंट कभी कह ना सके कि तुम ईश्वरीय सर्विस न करो, बात करने की हिम्मत चाहिए। क्या बाबा थोड़ी कभी किसको ना करेगा, वो क्वालिटी नहीं होगी, वो शक्ति नहीं होगी, तब किसको कहा जाएगा कि नहीं तुम ये नहीं कर सकते हो, बाकी थोड़े ही कहेंगे। तो बाबा ने कहा वो हिम्मत चाहिए, जिनमें ज्ञान है वो तो इतने में सहज बंधन मुक्त हो सकते हैं। ये बल भर रहा है बच्चों में बाबा कि नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। बाबा कहता है जिसमें ज्ञान है वो तो सहज में बंधन मुक्त हो सकते हैं। जज को भी जाकर समझा सकते हो हम ये रूहानी सेवा करना चाहते हैं। किसी को बंधन नहीं जाने देते माँ बाप, तो बाबा उनको कह रहा है जज को भी तुम जाकर के समझा सकते हो। रूहानी बाप हमको पढ़ा रहे हैं। क्रिश्चियन लोग फिर भी कहते हैं लिबरेट करो, गाइड बनो। भारतवासियों से फिर भी उन्हों को समझ अच्छी है। तुम बच्चों में तो जो अच्छे समझदार हैं उनको फिर सर्विस का शौक रहता है। समझते हैं कि ईश्वरीय सर्विस बहुत बड़ी लॉटरी है।
क्या सर्विस को क्या समझते हैं? लॉटरी है। लॉटरी में क्या होता है? दस रुपए की टिकट है और उसमें आपको चीज़ सामने क्या मिल रही है? सैकड़ों की, हजारों की वो चीज़ मिलती है, तो खुशी होती है। तो ऐसे ही यहाँ हम करते क्या हैं? थोड़ी सेवा करते हैं और रिटर्न क्या मिलता है? इक्कीस जन्मों के लिए मिलता है। तो सर्विस तो जैसे एक लॉटरी है। कई तो लॉटरी आदि को भी नहीं समझते हैं, समझे? ऐसे बच्चे हैं। वहां भी जाकर दास दासियां बनेंगे। दिल में समझते हैं अच्छा दासी ही सही। <laughs> समझा? पुरुषार्थ होता नहीं है तो फिर अंदर में क्या समझते हैं? अच्छा दासी ही सही। है कोई ऐसा यहाँ? अच्छा दासी ही सही। हम्म तो बाबा कहता है स्वर्ग में तो होंगे ना। वो क्या समझते हैं? दासी ही सही, स्वर्ग में तो होंगे ना। उन्हों की चलन भी ऐसी देखने में आती है। तुम तो बाबा ने कहा नहीं, बाबा ने एक लाइन रही, दिल में समझते हैं अच्छा दासी ही सही, चंडाल ही सही, सुधरना नहीं है, भले चंडाल तो चंडाल बनेंगे, स्वर्ग में तो होंगे। तो बाबा कहता है उनकी चलन ऐसी देखने में आती है। तुम समझते हो बेहद का बाप हमको समझा रहे हैं, ये दादा समझाते हैं, बाप इन द्वारा बच्चों को पढ़ा रहे हैं। कोई तो इतना भी नहीं समझते हैं। यहाँ से बाहर निकले और खलास। यहाँ पर बैठे भी जैसे कुछ नहीं समझ रहे हैं, समझा? यहाँ बैठे भी हैं, भगवान पढ़ा रहा है तो भी कुछ नहीं समझते। बुद्धि बाहर भटकती धक्का खाती रहती है, एक भी भूत नहीं निकलता है। तो भूतों का घर जिसमें है तो वो क्या करेगा? हम्म? पढ़ाने वाला कौन और क्या बनते हैं? शाहूकारों के भी दास दासी बनेंगे ना, राजाओं के दास दासी नहीं, शाहूकारों के भी दास दासी बनेंगे ना। अभी भी शाहूकारों के पास कितने नौकर चाकर रहते हैं। सर्विस पर तो एकदम उड़ना चाहिए। तुम बच्चे शांति अर्थ निमित्त बने हो, विश्व में सुख शांति स्थापन कर रहे हो। प्रैक्टिकल में तुम जानते हो हम श्रीमत पर स्थापन कर रहे हैं, इसमें कोई अशांति नहीं होनी चाहिए। बाबा ने यहाँ बहुत ऐसे अच्छे अच्छे घर देखे हैं। एक घर में छः सात बहुएं इकट्ठी रहती हैं।
और इतना प्यार से रहती हैं, बिल्कुल घर में शांति लगी हुई है। वो परिवार भी है और कहाँ दो हैं, आपस में ही नहीं बनती है। तो बाबा ने कहा, वो बोलते थे हमारे घर में तो स्वर्ग लगा पड़ा है, कोई खिटखिट की बात नहीं, सब आज्ञाकारी हैं। उस समय बाबा को भी सन्यासी के ख्यालात थे। बाबा के घर के बाजू में ऐसा था ये। बाबा तो नाम सब भूल गए, दुनिया से वैराग रहता था। अभी तो ये है बेहद का वैराग्य, कुछ भी याद न रहे। बाबा तो नाम सब भूल जाते हैं, बच्चे बच्चे कहते रहते हैं। तो बाबा ने कहा, बाबा बच्चे कहते हैं बाबा आप हमको याद करते हो? बच्चों ने बाबा को पूछा, बाबा आप हमको याद करते हो? तो बाबा ने क्या कहा होगा? बाबा कहते हैं हमको तो सबको भूलना है, ना विसरो ना याद रहो। समझा? ये स्थिति चाहिए। ये भूल भी नहीं जाओ, ये हमारा भाई है, हमारे परिवार का है, और ना उसको याद रहो, रख करते रहो। ना विसरो ना याद रहो। बेहद का वैराग्य है ना, सबको भूलना है। हम यहाँ के रहने वाले थोड़े ही हैं। बाप आया हुआ है अपना स्वर्ग का वर्षा देने। बेहद का बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम विश्व के मालिक बन जाएंगे। ये बैज बहुत अच्छा है समझाने के लिए। कोई मांगे तो बोलो समझ कर लो। इस बैज को समझने से क्या होगा? तुमको विश्व की बादशाही मिल सकती है। शिव बाबा इस ब्रह्मा द्वारा डायरेक्शन देते हैं, मुझे याद करो तो तुम ये बनेंगे। गीता वाले जो हैं वो अच्छी रीति समझ लेंगे, जो देवता धर्म के होंगे। कोई कोई प्रश्न पूछते हैं, देवताएं गिरते क्यों हैं? जब देवता थे, सोलह कला संपूर्ण थे, तो देवताएं गिरते क्यों हैं? तो बाबा ने कहा, अरे ये चक्र है, इसको फिरना ही है, हम्म, स्थिर थोड़ी रहेगा, फिरता रहता है। पुनर्जन्म लेते लेते नीचे तो उतरेंगे ना, चक्र तो फिरना ही है। हर एक के दिल में ये आता जरूर है, हम सर्विस क्यों नहीं कर सकते।
जरूर मेरे में कोई खामी है। अच्छा, तो आज दीपावली है, खामी को खत्म कर दो। माया के भूतों ने नाक से पकड़ा हुआ है, इसलिए सर्विस नहीं कर पा रहे हैं। अब तुम बच्चे समझते हो हमको वापस घर जाना है, फिर नई दुनिया में आकर हम राज्य करेंगे। तुम सब कौन हो? तुम सब मुसाफिर हो। तो बाबा ने कहा तुम सब मुसाफिर हो ना, दूर देश से यहाँ आकर पाठ बजाते हो। अभी तुम्हारी बुद्धि में है कि हमको अमर लोक में जाना है, ये मृत्यु लोक खलास हो जाना है। बाप समझाते हैं, समझाते तो बहुत हैं, अच्छी रीति धारण करना है। बाबा कहता है धारण करने के लिए क्या करना पड़ेगा? ज्ञान अच्छी रीति धारण हो अपनी बुद्धि में, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? बाबा कहता है उसको उगारना चाहिए। विचार सागर मंथन कहो, उसको उगारना चाहिए, इसको फिर उगारते रहना चाहिए। ये भी बाप ने समझाया है। कर्म भोग की बीमारी उथल खाएगी, बीमारी तो आएगी ना, शारीरिक हिसाब किताब होगा तो कर्म भोग की बीमारी उथल खाएगी, माया सताएगी, बीमारी भी आएगी और माया भी सताएगी, परंतु बच्चे मूंझना नहीं, समझा? मूंझते हैं तो राह नहीं दिखाई देती है, क्या करूं कैसे करूं, मूंझो नहीं। अच्छा ये भी तो नॉलेज है ना, ये आई है चुकतू करने के लिए, चुकतू हो गया तो क्या धारणा क्या रखनी है? चाहे माया आए चाहे बीमारी आए पेपर आए, लेकिन मूंझना नहीं है। कंफ्यूज नहीं होंगे तो फ्यूज नहीं उड़ेगा, तो कनेक्शन चालू रहेगा और रास्ता मिलेगा। तो बाबा ने कहा मूंझना नहीं है। थोड़ा कुछ होता है तो बच्चे हैरान हो जाते, थोड़ा सा कुछ हुआ हैरान हो जाते हैं। बाबा कहता है बीमारी में मनुष्य और ही भगवान को जास्ती याद करते हैं। फिर बंगाल का मिसाल दिया, जब कोई बहुत बीमार होता है तो उनको कहते हैं राम बोलो राम बोलो। अब देखते हैं ये मरने पर है तो फिर क्या करते हैं? <laughs> फिर बाबा ने कहा गंगा पर ले जा करके हरि बोल हरि बोल कर देते हैं उनको। फिर बाबा कहता है जलाने की क्या दरकार है, गंगा के अंदर डाल दो ना, कच्छ मच्छ आदि का शिकार हो जाएगा, काम में आ जाएगा। जैसे पारसी लोग रख देते हैं तो वो हड्डियां भी काम में आती हैं। बाप कहते हैं तुम सारा ज्ञान सुना दिया, फिर लास्ट में बाबा कहता है तुम सब बातें भूल मुझ बाप को याद करो। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते नमस्ते। धारणा की पहली पॉइंट है बंधन मुक्त बनकर भारत की सच्ची सेवा करनी है। फलक से समझाना है कि हमें रूहानी बाप पढ़ा रहे हैं, हम रूहानी सेवा पर हैं। ईश्वरीय सेवा की उछल आती रहे। दूसरी पॉइंट है कर्म भोग की बीमारी व माया के तूफानों में मूंझना व हैरान नहीं होना है। बाप ने जो ज्ञान दिया है उसे उगारते बाप की याद में हर्षित रहना है। वरदान है निराकार और साकार दोनों रूपों के यादगार को विधि पूर्वक मनाने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। दीपमाला अविनाशी अनेक जगे हुए दीपकों का यादगार है। आप चमकती हुई आत्माएं दीपक की लौ मिसल दिखाई देती हो। सुना, चमकती हुई आत्मा कैसी दिखती है? दीपक की लौ के समान दिखाई देती हो। इसलिए चमकती हुई आत्माएं दिव्य ज्योति का यादगार स्थूल दीपक की ज्योति के रूप में दिखाया है। ये चमकती हुई आत्मा की ज्योति, उसका फिर उन दिव्य ज्योति का यादगार स्थूल दीपक के रूप में दिखाया है। तो एक तरफ निराकारी आत्मा के रूप का यादगार है। ज्योति किसका यादगार है? निराकारी आत्मा के रूप का यादगार है। तो दूसरी तरफ आपके ही भविष्य साकार दिव्य स्वरूप लक्ष्मी के रूप का यादगार है। वो साकार स्वरूप हो गया, देने वाली लक्ष्मी के रूप का यादगार है। यही दीपमाला देव पद प्राप्त कराती है। सुना राज, निराकार और साकार रूप कौन से हमारे? हुँ? तो आप श्रेष्ठ आत्माएं अपना यादगार स्वयं ही मना रहे हो। निराकार भी हम ही आत्माएं ज्योत जगी हुई, साकार धन लक्ष्मियां कौन है, धन देवियां कौन है? तो हम अपना यादगार मना रहे हैं। स्लोगन है, निगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करने के लिए, नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करने के लिए अपनी भावनाओं को शुभ और बेहद बनाओ। आज का सम्मान है, मैं मुक्तिदाता हूँ। आज का अव्यक्त इशारा है, जैसे गेट की रखवाली की जाती है, गेट कीपर रखते हैं ना, गेट की रखवाली की जाती है, ऐसे माया का जो गेट है उसकी भी रखवाली करनी है।
जिससे कोई भी आसुरी संस्कार व संकल्प अंदर प्रवेश कर न सके। फिर आपके पास कैसी भी आत्मा आएगी, वो आते ही आसुरी संस्कारों और व्यर्थ संकल्पों से मुक्त हो जाएगी। जब ऐसी सर्विस करेंगे तब प्रत्यक्षता होगी। तो क्या करना है? पहरेदार रखना है। पहरेदार कौन है? बाबा कहता है अटेंशन और चेकिंग, ये आपका पहरेदार है। तो जब रहेगा तो इसमें कोई भी प्रवेश नहीं होगा आसुरी स्वभाव और संस्कार। तो आज बाबा ने विशेष बच्चों में उमंग और उल्लास भरा, भरपूर है आत्मा, नशे में है। अच्छा, चलो अभी दीपावली की।